आज है 10 मार्च 2024, दिन रविवार। Welcome back to clean news MP. चलिए देखते हैं मध्य प्रदेश की 25 फटाफट बड़ी खबरों को। इससे पहले आप न्यूज को कहां से देख रहे हैं हमें कमेंट में बताना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही हमारे फेसबुक पेज को भी फॉलो करें। फेसबुक पेज का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। इस दिन डलने जा रही बहनों के खाते में ladli behna आवास योजना की पहली किश्त। जिन महिलाओं को योजना की पहली किश्त का इंतजार है उन सभी महिलाओं की जानकारी के लिए बताना चाहते हैं कि राज्य सरकार द्वारा ladli behna आवास योजना की पहली किश्त का पैसा मार्च के अंतिम सप्ताह तक जारी किया जा सकता है। डॉक्टर मोहन यादव के द्वारा योजना की पहली किश्त ट्रांसफर की जाएगी, जो कि सिंगल क्लिक के माध्यम से सभी महिलाओं के बैंक खाते में ट्रांसफर होगी। प्रदेश सरकार ग्रामीण क्षेत्र की महिलाओं को लाभान्वित करने हेतु योजना की पहली किश्त में तीस हजार रुपए प्रदान करेगी। पश्चिम मध्य रेलवे ने Holi special train का किया ऐलान। रानी कमलापति स्टेशन से इस दिन होगी रवाना। पश्चिम मध्य रेलवे द्वारा होली के त्योहार पर यात्रियों की सुविधा के लिए स्पेशल ट्रेन चलाने का ऐलान किया गया। स्पेशल ट्रेन से होली के समय यात्रियों को रिजर्वेशन और आने जाने में होने वाली परेशानियों से निजात मिलेगी। ये स्पेशल ट्रेन रानी कमलापति स्टेशन से दानापुर स्टेशन के बीच चलेगी। पश्चिम मध्य रेलवे की तरफ से होली के समय अतिरिक्त यात्रियों की परेशानी से निपटने के लिए स्पेशल ट्रेन को 18 मार्च से शुरू किया जा रहा है। Lok Sabha चुनाव के बाद शुरू होगी उप निरीक्षकों की भर्ती। मध्य प्रदेश पुलिस को सितंबर तक मिल जाएंगे 6500 आरक्षक। कर्मचारी चयन मंडल ने पुलिस आरक्षक भर्ती परीक्षा के परिणाम जारी कर दिए हैं। अब इनकी शारीरिक दक्षता परीक्षा शुरू होगी। इसमें तीन से चार माह लगेंगे। अगस्त या सितंबर में लगभग साढ़े छह हजार आरक्षक मिल जाएंगे। कुल सात हजार चार सौ ग्यारह पदों पर भर्ती हुई शुरू हुई थी, पर ओबीसी आरक्षण पर अनिर्णय की स्थिति के चलते तेरह प्रतिशत पदों का परिणाम रोका गया है। ग्यारह मार्च को भोपाल में महिलाएं उड़ाएंगी ड्रोन। कार्यक्रम में वर्चुअली जुड़ेंगे पीएम मोदी। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में 102 ग्रामीण महिलाएं ड्रोन उड़ाएंगी। ड्रोन फ्लाई के बाद पीएम मोदी महिलाओं से संवाद भी करेंगे। पीएम नरेंद्र मोदी के निर्देश पर देश भर की महिलाओं को ड्रोन फ्लाई की ट्रेनिंग दी गई है। प्रशिक्षित महिलाएं अब ड्रोन दीदी बन गई हैं। 11 मार्च को देश की एक हजार बयानवे ड्रोन प्रशिक्षित महिलाओं से एक साथ ड्रोन फ्लाई करवाया जाएगा। पीएम मोदी आज करेंगे ग्वालियर में नए एयरपोर्ट का शुभारंभ। पांच सौ चौंतीस करोड़ की लागत से बना हवाई अड्डा। ग्वालियर के बहुप्रतीक्षित नए एयरपोर्ट का लोकार्पण होने जा रहा है। पीएम नरेंद्र मोदी एयरपोर्ट का वर्चुअल लोकार्पण करेंगे। इस मौके पर ग्वालियर में सीएम डॉक्टर मोहन यादव और केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया मौजूद रहेंगे। पांच सौ चौंतीस करोड़ की लागत से बने राजमाता विजयराजे सिंधिया एयरपोर्ट के लोकार्पण कार्यक्रम में लगभग पच्चीस हजार लोगों के शामिल होने की संभावना जताई गई है। वल्लभ भवन में अग्निकांड की होगी जांच। सरकार ने सात सदस्यीय समिति का किया गठन। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल के वल्लभ भवन में अग्निकांड को लेकर राज्य सरकार ने जांच समिति का गठन कर दिया। सात सदस्यीय समिति का गठन किया गया जो वल्लभ भवन में आग लगने के कारणों का पता लगाएगी। एसीएस मोहम्मद सुलेमान की अध्यक्षता में ये जांच की जाएगी।
सुरेश पचौरी होंगे अगले राज्यपाल, Lok Sabha चुनाव के बाद हो सकता है ऐलान। मध्य प्रदेश की राजनीति से जुड़ी एक बहुत बड़ी खबर सामने आ रही है। शनिवार को कांग्रेस से बीजेपी में शामिल हुए भोपाल के पूर्व सांसद सुरेश पचौरी को राज्यपाल बनाने की चर्चा होने लगी। सूत्रों के मुताबिक सुरेश पचौरी को राज्यपाल बनाया जा सकता है। बताया जा रहा है कि Lok Sabha चुनाव के बाद पार्टी बड़ा ऐलान कर सकती है। सुरेश पचौरी को बीजेपी ने सम्मान का आश्वासन दिया है। भोपाल नगर निगम का बड़ा कदम, अब डिजिटल व्यापार करेंगे कबाड़ी वाले। भोपाल नगर निगम ने बड़ा निर्णय लिया। दरअसल नगर निगम का निर्णय है कि कबाड़ी वालों को डिजिटल स्क्रैपर बनाने के माध्यम से उनकी जीवन शैली को आधुनिकीकृत किया जाए। वहीं इस कड़ी में नगर निगम ने भोपाल के कबाड़ी वालों को एक ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोग्राम में शामिल करने का आयोजन किया है। एमपी में दो आईएएस समेत छियासठ अधिकारियों का तबादला। मध्य प्रदेश में दो आईएएस समेत छियासठ राज्य प्रशासनिक अधिकारियों का तबादला कर दिया गया। शासन की तरफ से जारी नए आदेश के मुताबिक एमपी हाउसिंग बोर्ड की मुख्य प्रशासनिक अधिकारी विदिशा मुखर्जी को एमपी पर्यटन विकास बोर्ड का अपर प्रबंधक बनाया गया है। अशोकनगर अपर कलेक्टर जीएस धुर्वे को अपर कलेक्टर बालाघाट पदस्थ किया गया। वाटर टैक्स वसूली करेंगी स्व सहायता समूह की महिलाएं। मध्य प्रदेश के हरदा जिले के ग्राम पंचायतों में नल जल योजनाओं के जलकर की वसूली अब स्व सहायता समूह की महिलाएं करेंगी, जिससे स्व सहायता समूह की महिलाओं की आय बढ़ेगी और पेयजल योजनाएं भी बेहतर ढंग से संचालित होंगी। दुर्गादास उइके ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की लखपति दीदी की परिकल्पना को साकार करने की दिशा में जिला प्रशासन का ये एक सराहनीय कदम है। खजुराहो को बड़ी सौगात, हजरत निजामुद्दीन से चलेंगी वंदे भारत एक्सप्रेस। मध्य प्रदेश के खजुराहो संसदीय क्षेत्र को Lok Sabha चुनाव के पहले बड़ी सौगात मिलने जा रही है। वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन हजरत निजामुद्दीन से खजुराहो तक चलेगी। 12 मार्च को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हरी झंडी दिखाकर इसका शुभारंभ करेंगे। इस सौगात के लिए खजुराहो की जनता और बुंदेलखंड की जनता की तरफ से भाजपा प्रदेश अध्यक्ष और खजुराहो सांसद शर्मा ने आभार जताया है। मंत्रालय भवन में आग, kamalnath बोले जनता सब देख रही। भोपाल में मंत्रालय भवन में आग लगने पर कांग्रेस नेता kamalnath ने मोहन सरकार पर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि बीजेपी की सरकार भ्रष्टाचार की सरकार है। जिस तरह से वल्लभ भवन में आग लगी, इससे एक बार फिर से स्पष्ट हो गया कि बीजेपी की हर सरकार भ्रष्टाचार को छिपाने के लिए अग्निकांड का सहारा लेती है। बीजेपी घोटाला करके लीपापोती करती है और फिर दस्तावेजों में आग लगा देती है। जनता सब देख रही है। बोर्ड परीक्षा के मूल्यांकन कर्ताओं को नहीं मिल रहा वाहन भत्ता। मध्य प्रदेश माध्यमिक शिक्षा मंडल भोपाल की तरफ से इस साल हुई बोर्ड परीक्षाओं की कॉपीज का मूल्यांकन 22 फरवरी से शुरू हो गया, जहां मूल्यांकनकर्ताओं को विषयवार मुख्य और उप मुख्य के रूप में बांटकर नियुक्त किया गया है। इस दौरान मूल्यांकनकर्ताओं को 130 रोजाना परिवहन भत्ता देने का प्रावधान होने के बावजूद मंडल द्वारा नहीं दिया जा रहा है।
दिव्यांगों के लिए इंदौर के समीप केसर पर्वत पर बनेगा पहला सेंसरी गार्डन। इंदौर के समीप महू में बंजर पहाड़ी पर विकसित किए गए केसर पर्वत प्रदेश का पहला सेंसरी गार्डन विकसित किया जाएगा। इस प्रोजेक्ट पर दो करोड़ रुपए की लागत आएगी। जिन दिव्यांगों में देखने, सुनने, छूने, सूंघने या स्वाद लेने वाली इंद्रियों की कमी है, उनके लिए ये गार्डन उपयोगी साबित होगा। भाजपा सरकार नहीं होती तो धारा 370 नहीं हटती। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने कहा कि भाजपा की सरकार न होती तो जम्मू कश्मीर से कोई धारा 370 नहीं हटा सकता था। मोदी सरकार से पहले जम्मू कश्मीर में चालीस हजार लोगों की निर्मम हत्या हुई। उन्होंने कहा कि आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में देश सुरक्षित है। सीएम डॉक्टर मोहन यादव ने ये बातें गुरुग्राम स्थित पार्टी कार्यालय गुरु कमल में क्लस्टर की बैठक को संबोधित करते हुए कही। वनवे के विरोध में जवाहर मार्ग पर 200 व्यापारियों ने काले झंडे लेकर बनाई मानव श्रृंखला। जवाहर मार्ग वन वे में दो पहिया वाहनों की छूट को लेकर व्यापारियों ने शनिवार को मानव श्रृंखला बनाकर शांतिपूर्ण प्रदर्शन किया। इस मौके पर गुरुद्वारा चौराहे से करीब एक किलोमीटर तक 200 व्यापारियों ने एक दूसरे का हाथ पकड़कर मानव श्रृंखला बनाई। विदिशा में ठंड से मिलेगी राहत, दिन और रात का बढ़ेगा तापमान। जिले में आज से मौसम में फिर बदलाव देखने को मिलेगा। रात के समय पड़ रही ठंड से लोगों को राहत मिलेगी। मौसम विभाग के अनुसार आने वाले दिनों में दिन और रात के तापमान में दो से तीन डिग्री सेल्सियस की वृद्धि होने का अनुमान है। पीआईयू का विस्तार, उपयंत्रियों के ऊपर बनाए सहायक यंत्री। नगर निगम और स्मार्ट सिटी के चल रहे कार्य गुणवत्तापूर्ण रहे, इसके लिए पीआईयू सेल का विस्तार किया गया। इसमें उपयंत्रियों के ऊपर सहायक यंत्री बैठाए गए ताकि अब कार्य में किसी तरह की लापरवाही ना हो और समय पर कार्य गुणवत्तापूर्ण संपन्न हो। इसके लिए नगर निगम ने सभी प्रोजेक्ट की जिम्मेदारी कनिष्ठ और वरिष्ठ इंजीनियर्स के हाथों में सौंपी है। कांग्रेस छोड़ रहे नेताओं पर दिग्विजय सिंह का कटाक्ष। दिग्विजय सिंह ने कहा कि देश में तीन राजनीतिक विचारधाराएं हैं। कम्युनिस्ट, गांधी नेहरू विचारधारा जो सांप्रदायिक सद्भाव में विश्वास करती है, और तीसरी विचारधारा है आरएसएस। जो लोग भाजपा के लिए कांग्रेस छोड़ रहे हैं, मुझे नहीं लगता कि ये विचारधारा के बारे में है, क्योंकि अगर ऐसा होता तो वे पहले कभी कांग्रेस में शामिल नहीं होते। ये सब सत्ता में बने रहने के बारे में है। ग्रेजुएट के लिए सुनहरा मौका, यूपीएससी ने निकाली 325 पदों पर भर्ती। यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन कर्मचारी ने कर्मचारी भविष्य निधि संगठन में पर्सनल असिस्टेंट के लिए नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। इच्छुक उम्मीदवार ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर नोटिफिकेशन चेक कर सकते हैं। रिक्त पदों की कुल संख्या 325 है। जनरल के लिए 132, एससी के लिए 48, एसटी के लिए 24, ओबीसी के लिए सतासी, डब्ल्यूएस के लिए 32 और पीडब्ल्यूडीबी उम्मीदवारों के लिए 12 पद रिक्त हैं।
गजरा राजा मेडिकल कॉलेज के जूनियर डॉक्टर्स ने काली पट्टी बांधकर किया प्रदर्शन। स्टाइपेंड बढ़ाने सहित पांच सूत्रीय मांगों को लेकर जूनियर डॉक्टर्स ने काली पट्टी बांधकर विरोध शुरू कर दिया है। 11 मार्च तक जूनियर डॉक्टर काली पट्टी बांधकर काम करेंगे। इसके बाद आगे की रणनीति बनाई जाएगी। इससे पहले junior doctor association Gajra Raja medical college के डीन डॉक्टर अक्षय निगम को ज्ञापन सौंपकर मांगों को पूरा करने की चेतावनी दे चुके हैं। मांग पूरी न होने पर जूनियर डॉक्टर हड़ताल पर जा सकते हैं। जाति जनगणना के जरिए करेंगे देश का एक्सरे। Lok Sabha चुनाव से पहले राजनीतिक दलों के चुनावी वादों का दौर शुरू हो गया है। कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने जाति जनगणना कराने के लिए अपनी पार्टी के संकल्प को रेखांकित किया। एक्स पर एक पोस्ट में पूर्व कांग्रेस अध्यक्ष ने कहा कि क्या हमने कभी सोचा है कि गरीब कौन है, कितने हैं और किस स्थिति में है? क्या ये सब गिनना जरूरी नहीं है? जीत गया भारत, इंग्लैंड की शर्मनाक हार। भारत ने इंग्लैंड को पांचवें टेस्ट मैच में पारी और चौसठ रनों से हरा दिया। इंग्लैंड की टीम दूसरी पारी एक रन पर ऑल आउट हो गई। भारत ने पहली पारी में 477 रन बनाए थे। दूसरी पारी में इंग्लैंड की तरफ से जो रूट के अलावा कोई भी बल्लेबाज भारतीय गेंदबाजों के सामने साहस नहीं दिखा पाया। अश्विन ने दूसरी पारी में पांच विकेट झटके। Lok Sabha चुनाव से पहले चुनाव आयुक्त का इस्तीफा। Lok Sabha चुनाव से पहले बहुत बड़ा इस्तीफा हुआ। चुनाव आयुक्त अरुण गोयल ने इस्तीफा दे दिया है। अरुण गोयल का कार्यकाल 2027 तक था। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने गोयल का इस्तीफा मंजूर कर लिया है। गोयल ने 21 नवंबर 2022 को चुनाव आयुक्त का प्रभार ग्रहण किया था। अब चुनावी व्यवस्था का पूरा जिम्मा मुख्य निर्वाचन आयुक्त राजीव कुमार के कंधों पर आ गया है। सरकारी बैंकों को गोल्ड लोन रिव्यू करने का आदेश। वित्त मंत्रालय ने इस हफ्ते सरकारी बैंकों को उनकी गोल्ड लोन बुक्स की समीक्षा करने को कहा। चिंता की बात यह है कि सोने की कीमत में उछाल के बाद लेंडर्स ने मौजूदा लोन के ऊपर टॉप अप लोन देना शुरू कर दिया है। वित्त मंत्रालय के फाइनेंशियल सर्विसेज डिपार्टमेंट ने सभी सरकारी बैंकों को 1 जनवरी 2022 से हर गोल्ड लोन खाते की समीक्षा करने, कोलेट्रल का एस्टिमेट बनाने के लिए कहा है। तो ये थी आज की 25 फटाफट बड़ी खबरें। अगर आपको न्यूज पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। धन्यवाद।